हेलो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम principles of inheritance and variation की बात करने वाले हैं। ऑलरेडी हम इसके तीन पार्ट्स डिस्कस कर चुके हैं, तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो प्लीज़ हमें instagram पर फॉलो कर लें। instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो में हम sex determination and genetic disorders की बात करने वाले हैं, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सेक्स डिटर्मिनेशन की बात की जाए तो सबसे पहले ये जानना ज़रूरी होगा कि आखिरकार पता किस तरह से चला कि मेल्स और फीमेल्स में अलग-अलग क्रोमोसोम्स या सेक्स क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं। तो इसके पीछे एक साइंटिस्ट हैं जिनकी कि हमें सुनने को मिलता है कि उन्होंने किस तरह से जो ये क्रोमोसोम्स हैं इनको डिस्कवर किया, राइट। तो साइटोलॉजी जब होती है हम देखते हैं कि काफ़ी ज़्यादा इंसेक्ट्स में या ह्यूमंस में, मेनली हम यहाँ पे इंसेक्ट्स की बात करेंगे क्योंकि जो आ, हमारे साइंटिस्ट थे जिन्होंने इसको डिस्कवर किया था तो उन्होंने ये इंसेक्ट्स के थ्रू ही डिस्कवर किया था कि आ, हमारे बॉडी के अंदर या किसी भी लिविंग बॉडी के अंदर सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं, राइट। तो उन्होंने क्या किया, जब साइटोलॉजिकल ऑब्जर्वेशंस उन्होंने की, मतलब कि ऐसी ऑब्जर्वेशन जब सेल डिवाइड करता है। साइटोलॉजी क्या है? The study of cells, right. तो उन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया कि जो जेनेटिक चीज़ें हैं या क्रोमोसोमल चीज़ें हैं ये सभी क्या हैं, ये सेक्स डिटर्मिनेशन में हमारी हेल्प कर सकते हैं, राइट। साइंटिस्ट्स का नाम क्या था? तो हैंकिंग उनका नाम था। 1981 में उन्होंने ये ट्रेस करना शुरू किया कि जब स्पर्मेटोजेनेसिस होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें मेल्स के अंदर स्पर्म्स, स्पर्म सेल बनते हैं, राइट, दैट इज स्पर्मेटोजेनेसिस। तो उन्होंने ये ट्रेस करना शुरू किया कि कुछ स्पेसिफिक न्यूक्लियर स्ट्रक्चर है जो कि स्पर्मेटोजेनेसिस होने के बाद 50% ऑफ द स्पर्म सेल्स में वो स्पेसिफिक न्यूक्लियर स्ट्रक्चर था और 50% स्पर्म्स के पास वो स्पेसिफिक स्ट्रक्चर नहीं था, राइट। तो जो वो स्पेसिफिक स्ट्रक्चर उनको दिख रहा था, हैंकिंग ने उसको एक एक्स बॉडी करके नाम दे दिया उस स्ट्रक्चर को, लेकिन वो इसका सिग्निफिकेंस, इसका क्या यूज़ है, इस चीज़ को वो एक्सप्लेन नहीं कर पाए। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा साइंटिस्ट आए, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन शुरू की और उन्होंने ये कंक्लूड किया कि जो एक्स बॉडी है, मतलब हैंकिंग ने जो एक्स बॉडी डिस्कवर की थी वो इनफैक्ट क्या है, एक क्रोमोसोम है जिसको कि बाद में चल करके एक्स क्रोमोसोम नाम दे दिया गया, राइट। अब उन्होंने ये भी ऑब्जर्व किया कि बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा जो इंसेक्ट्स हैं उनके कैसे हैं, तो वो एक्स ओ टाइप है। मतलब क्या है कि यहाँ पे जितने भी एग्स हैं, मतलब फीमेल्स जो होंगी, उनके जितने भी एग सेल्स होंगे उनके अंदर एक एडिशनल एक्स क्रोमोसोम्स पाया जाएगा ऑटोसोम्स के साथ, राइट। और दूसरी तरफ जो स्पर्म सेल्स हैं, मतलब कि जो स्पर्म बेयरर हैं, राइट, जैसे कि मेल्स, तो वो उनके स्पर्म्स में एक एक्स क्रोमोसोम या तो होगा, मतलब आधे fifty percent of the sperm cells में वो एक्स क्रोमोसोम होगा और fifty percent of the sperm cells में वो एक्स क्रोमोसोम नहीं होगा, राइट। वहीं फीमेल्स में सभी के पास एक्स क्रोमोसोम होगा और मेल्स में आधों के पास एक्स क्रोमोसोम होगा और fifty percent of the sperm cells के पास एक्स क्रोमोसोम नहीं होगा, राइट। अब जो ये एग्स जो कि एक्स क्रोमोसोम के साथ जा करके फ्यूज़ करेंगे, मतलब कि वो कैसे बनेंगे, वो फीमेल बनेंगे। मतलब कि अगर कोई एक्स क्रोमोसोम ये फीमेल का है और ये एक्स क्रोमोसोम मेल का आकर के फ्यूज़ हुआ, तो संभावना क्या है कि जो हमारे पास ऑफस्प्रिंग बन के आएगा वो कैसी होगी, फीमेल होगी। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर एक्स क्रोमोसोम फीमेल का और आ, कोई दूसरा स्पर्म सेल जिसके पास की एक्स क्रोमोसोम नहीं है, तो हम मान लेते हैं कि वो ओ है, तो जब ये जा कर के फ्यूज़ करेगा तो संभावना होगी कि जो आ, हमारे पास ऑफस्प्रिंग बन के आएगा वो कैसा होगा, वो मेल होगा, राइट। अब क्योंकि ये जो सेक्स क्रोमोसोम है ये हमारी सेक्स डिटर्मिनेशन में हेल्प कर रहा था, इसीलिए इसको सेक्स क्रोमोसोम कहा गया और बाकी के जितने भी क्रोमोसोम्स थे उनको ऑटोसोम्स कहा गया, राइट। तो इस तरह से सेक्स डिटर्मिनेशन की शुरुआत हुई। तो मेन साइंटिस्ट जिन्होंने इस पर काम किया था वो थे हैंकिंग, राइट। उसके बाद कुछ टर्म्स हैं जैसे कि male heterogamety and female heterogamety. तो मेल हिटरोगेमेटी क्या है, तो हिटरोगेमेटी से आप याद रखेंगे कि दो ऐसे सेल्स, देखिए गैमीट्स क्या है हमारे, तो हमारे रिप्रोडक्टिव सेल्स, राइट, चाहे वो फीमेल के हों या मेल के हों, और हिटरो का मतलब है अलग अलग। तो ऐसे सेल्स जो कि अलग अलग हैं, तो मेल में अगर हम बात करें तो एक्स एंड वाई होता है, राइट। तो ये क्या है, मेल हिटरोगेमेटी, मतलब कि मेल्स में जो रिप्रोडक्टिव गैमीट्स हैं हमारे या रिप्रोडक्टिव सेल्स हैं हमारे, वो दोनों अलग अलग है, राइट। उसी तरह से फीमेल्स में, तो मोस्टली फीमेल्स में सेम देखे जाते हैं एक्स एक्स क्रोमोसोम्स, लेकिन जो हमारे बर्ड्स होते हैं, बर्ड्स के अंदर फीमेल्स में जेड डब्ल्यू ये दो क्रोमोसोम्स देखे जाते हैं एज सेक्स क्रोमोसोम्स, राइट। और जो मेल होते हैं उनके पास पेयर होता है जेड जेड का, राइट। तो जो हमारी फीमेल्स होती हैं, बर्ड फीमेल्स, अब इनके पास दो अलग-अलग सेक्स क्रोमोसोम्स होने की वजह से इनके गैमीट्स को क्या कहा जाता है, फीमेल हेटेरोगैमिटी, राइट। अब सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमंस, तो अभी हमने दो टाइप्स पढ़ लिए हैं कि एक तो एक्स वाई टाइप होता है और एक X O type. X O type हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हम जो ह्यूमंस में होता है X Y type chromosomal sex determination, उसकी बात हम करेंगे, राइट। तो जो सेक्स डिटर्मिनेशन का मैकेनिज्म है केस ऑफ ह्यूमंस में, वो कैसा है, एक्स वाई टाइप का है। यहाँ पे 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, उसमें से 22 पेयर्स जो होते हैं वो मेल और फीमेल दोनों में सेम होते हैं, सेम होते हैं, उनको ऑटोसोम्स कहते हैं। एक पेयर जो कि एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट, प्रेजेंट होता है किसमें, ये फीमेल्स में प्रेजेंट होता है, राइट। और वहीं पे एक्स और वाई जो क्रोमोसोम्स हैं वो डिटर्मिनेशन फैक्टर है किसका, मेल कैरेक्टरिस्टिक का, मतलब कि मेल्स के अंदर कौन से क्रोमोसोम्स होते हैं, एक्स और वाई, राइट। अब ड्यूरिंग स्पर्मेटोजेनेसिस जब स्पर्म्स बनते हैं तो उनमें से half of the sperm cells उनके पास एक्स क्रोमोसोम होता है और हाफ ऑफ द सेल्स के पास वाई क्रोमोसोम्स होता है, राइट। उसके बाद जो फीमेल्स होती हैं उनके सभी एग्स में कैसा क्रोमोसोम होगा, ओवम में एक्स क्रोमोसोम होगा, राइट। तो देयर इज़ इक्वल प्रोबेबिलिटी कि अगर स्पर्म सेल एक्स और एक्स फ्यूज़ हो रहे हैं, मतलब कि स्पर्म और हमारा जो ओवा है अगर वो एक्स एक्स फ्यूज़ हो रहे हैं तो क्या बनेगा, तो फीमेल बनेगी। मतलब कि अगर एक एक्स सेल और एक ये वाला X cell, this is from male and this is from female, if the both combined तो क्या आएगा, तो हमारे पास एक्स एक्स आएगा और ये क्या होगी, फीमेल होगी, राइट। वहीं अगर दूसरी तरफ जो हमारे पास वाई क्रोमोसोम था, राइट, इन स्पर्म सेल्स, और फीमेल के पास क्या है, एक्स, अगर ये दोनों कंबाइन होते हैं तो एक्स वाई आएगा, मतलब कि हमारे पास कैसा ऑफस्प्रिंग होगा, हमारे पास मेल ऑफस्प्रिंग होगा, राइट। अब जो ये पूरा डिटर्मिनेशन ऑफ सेक्स है, ये पूरा का पूरा डिपेंड करता है genetic makeup of sperm, right. क्योंकि फीमेल के पास तो दोनों एक्स एक्स क्रोमोसोम है, तो अगर किसी का सेक्स डिसाइड करना है कि आने वाली जनरेशन में लड़का होगा या लड़की होगी, तो वो सब कुछ किसके ऊपर डिपेंड करता है, वो मेल के स्पर्म जेनेटिक मेकअप के ऊपर डिपेंड करता है। वेदर जो एक्स क्रोमोसोम वाला स्पर्म सेल है वो फीमेल ओवा के साथ जाकर के फ्यूज़ हो रहा है, या फिर वाई जो क्रोमोसोम वाला स्पर्म सेल है वो फ्यूज़ हो रहा है, वही चीज़ जो है वो हमारा आने वाली जनरेशन का सेक्स डिसाइड करती है, राइट। तो इस तरह से सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमंस हम कर सकते हैं। उसके बाद अब कुछ चीज़ें हैं जो कि इनसे जुड़ी हुई हैं, दैट इज़ म्यूटेशन. म्यूटेशन हमने एक लास्ट वीडियो में भी कवर अप किया था, लेकिन हम यहाँ से काफ़ी अच्छे से समझ सकते हैं इसको कि म्यूटेशन क्या है। ये डीएनए सीक्वेंस में चेंज है। मतलब क्या है कि देखिए इस तरह से हमारी बॉडी के अंदर डीएनए काफ़ी टाइटली पैक्ड और सुपर कॉइल्ड, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा गोल से गुच्छे की तरह पड़ा होता है, और इसके बीच में आ, कुछ बॉन्ड्स होते हैं जो कि क्या होते हैं, कुछ जेनेटिक कोड्स होते हैं जो कि हमारी हर एक बनावट के लिए, शरीर की हमारी कैरेक्टर्स के लिए, हमारा हम दिखते कैसे हैं, हर एक चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, राइट। तो अगर इन डीएनए सीक्वेंसेस में जो कि कोड्स हैं हमारे, उनके बीच में कोई चेंज आ जाता है, राइट, या तो वो आर्टिफिशियली हो या फिर नेचुरली कोई चेंज हो, तो उसको हम म्यूटेशन कहते हैं, राइट। अब म्यूटेशन से क्या हो सकता है कि जो आ, कोई मिस्टेक हो सकती है किसी डीएनए सीक्वेंस में, अगर कॉपी बन सकती है किसी डीएनए सीक्वेंस की, राइट, या फिर जब सेल डिवाइड होते हैं उस दौरान कोई चेंज आ सकता है, राइट, या फिर अगर कोई कि, किसी रेडिएशन की चपेट में आप आ रहे हैं तो उस दौरान कोई डीएनए को हार्म हो सकता है, राइट, या फिर कोई एक केमिकल के एक्सपोजर्स में आ रहे हैं। तो ये जितनी भी चीज़ें हैं जो कि म्यूटेशन कर रही हैं हमारे बॉडी के अंदर, चाहे वो वायरस है या कोई इन्फेक्शन है, राइट, तो ये क्या है, म्यूटाजेंस है, राइट। म्यूटाजेंस क्या करते हैं, म्यूटेशन क्रिएट करते हैं, और म्यूटेशन क्या होती है, change in DNA sequence, right. अब कुछ genetic disorders हैं जो कि ऐसी बीमारियां हैं जो हमें जेनेटिकली, मतलब हमारे अंदर इनहेरिटेडली या फिर हमारे डीएनए सीक्वेंसेस में चेंज होने की वजह से हमें हो जाती हैं, तो इन्हें हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले है पेडिग्री एनालिसिस। तो देखिए ये क्या है, इससे हम कोई पर्टिकुलर ट्रेट या कोई पर्टिकुलर हमारी पुश्तों से चली आ रही कोई बीमारी है उसको हम पढ़ सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं कि आने वाली जनरेशन में कितनी संभावना है कि वो बीमारी जो है वो किसी नेक्स्ट जनरेशन वाले पर्सन को हो सकती है। देखिए इसको सिंप्लीफाई करने के लिए आप इतना याद रखिए, आपने सबने फैमिली ट्री देखा होगा कि किस तरह से होता है, राइट।
तो फैमिली ट्री से क्या है कि जो ये फैमिली ट्री है, जब हम इसको बनाते हैं just to study our genetic disorders और inheritance of particular trait from one family to another, मतलब एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जब कोई पर्टिकुलर ट्रेट जा रहा है और मे बी वो कोई uh, किसी बीमारी का कैरियर हो सकता है, तो जब हम इस चीज़ को पढ़ते हैं तो वो क्या है, वो पेडिग्री एनालिसिस कहते हैं, राइट। उसको हम पेडिग्री एनालिसिस कहते हैं और हम इसको फैमिली ट्री की मदद से पढ़ते हैं, जनरेशन्स को हम पढ़ते हैं कि इस जनरेशन में क्या हुआ, उस जनरेशन में क्या हुआ, राइट। अब हमारे पास जो जेनेटिक डिसऑर्डर्स हैं वो दो तरह के होते हैं। तो पहले हैं मेंडेलियन डिसऑर्डर्स, राइट। तो मेंडेलियन डिसऑर्डर ऐसे होते हैं जो कि आ, किसी सिंगल जीन के म्यूटेशन से क्रिएट होते हैं, राइट। किसी सिंगल जीन के म्यूटेशन से क्रिएट होते हैं, राइट। उसमें कुछ बीमारियों के नाम आते हैं, डिसऑर्डर्स के नाम आते हैं, जिस तरह से कि haemophilia, right, cystic fibrosis, sickle cell anaemia, colour blindness, phenylketonuria, thalassaemia. तो इस तरह से जो भी एक सिंगल जीन में म्यूटेशन आने की वजह से जो भी हमें डिसऑर्डर्स क्रिएट होते हैं वो सारे के सारे कैसे हैं, मेंडेलियन डिसऑर्डर्स हैं, राइट। उसमें से हीमोफीलिया है, तो हीमोफीलिया कैसा है, ये सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज़ है। मतलब क्या है, इस डिजीज़ में क्या होता है, एक सिंगल प्रोटीन जो है, राइट, वो इन्वॉल्व होता है किस चीज़ में, ब्लड को क्लोट करने में। मतलब ये सीधा सीधा जुड़ा हुआ है हमारे ब्लड क्लॉटिंग से। अगर ये डिजीज़ हमें हो गई है या ये डिसऑर्डर हमें हो गया है तो इसकी वजह से क्या होगा कि अगर सिंपल सा कोई कट भी लग रहा है तब भी हमें इतनी ज़्यादा अनस्टॉपेबल ब्लीडिंग होगी कि इसकी वजह से कोई इंसान मर भी सकता है, राइट। और मोस्टली क्या होता है कि जो हेटेरोजाइगस फीमेल्स होती हैं वो इस डिजीज़ की कैरियर होती हैं और मेल्स में इस चीज़ को होने का ख़तरा काफ़ी ज़्यादा होता है, राइट। और जो फीमेल्स होती हैं वो इस चीज़ से बची रहती हैं, काफ़ी रेयर है कि फीमेल्स में ये हो जाए, राइट। और इसका काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है कि जो क्वीन विक्टोरिया हैं, राइट, तो उनके फैमिली पेडिग्री में हमें ये देखने को मिला था कि काफ़ी ज़्यादा फीमेल सॉरी हीमोफिलिक डिसेंट्स थे, और क्योंकि वो भी एक कैरियर हैं इस डिज़ीज़ की, तो ये उनके बेटे के लिए भी ख़तरा था कि हो सकता है कि उन्हें भी ये बीमारी हो सकती है, राइट। तो मेल्स में ये देखने को ज़्यादा मिलता है, फीमेल्स में ये काफ़ी रेयर होता है क्योंकि ये हेटेरोजाइगस जो फीमेल होती है वो ये डिजीज़ कैरी करती है और ये कैसा सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज़ है, रिसेसिव से आप याद रखेंगे, राइट।
उसके बाद सिकल सेल अनीमिया है तो सिकल सेल अनीमिया में क्या होता है, मोस्टली हमारे जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं उनकी शेप गोल होती है, लेकिन सिकल सेल अनीमिया में ये इस तरह की कुछ हो जाती है, राइट। तो इस इस वजह से क्या होता है कि ये maybe it it can cause blocking, क्योंकि हमारी नर्व्स में uh, गोल इसीलिए होती है ताकि वो ईजिली पास ऑन हो जाए, और अगर वो इस शेप की हो जाएंगी तो कहीं पे भी ये स्टक हो सकती है और उस वजह से किसी भी इंसान की जान भी जा सकती है, राइट। तो ये कैसा है, ये एक ऑटोसोम लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है, राइट। आप याद रखेंगे हीमोफीलिया सेक्स लिंक्ड है और ये कैसा है, ऑटोसोम लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है, जो कि पे, पेरेंट्स से, बोथ पेरेंट्स से, जो कि इस जीन के कैरियर हो या फिर कोई हेटेरोजाइगस कैरियर हो, राइट। तो उसके उससे उनसे ये ट्रांसमिट होगा, किससे, नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसमिट होगा, राइट। ये ऑटोसोमल लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है, याद रखिए आप। तो ये होता कैसे है, तो जब हमारा डीएनए सीक्वेंस जो है, राइट, हमारे डीएनए के अंदर कोडिंग होती है, मतलब कि आप ऐसे समझ लीजिए कि ये डीएनए है तो इसमें जो ये बॉन्ड्स हैं ये आपस में बनते हैं। आपने केमिस्ट्री में देखा होगा कि बॉन्ड हमेशा दो एलिमेंट्स के बीच होता है, राइट। तो उसी तरह से हमारे डीएनए में प्रोटीन्स प्रेजेंट होती हैं। तो अगर मैं बात करूँ तो एडिनोसिन, थाइमीन, इस तरह से काफ़ी ज़्यादा ग्लूटामीन, तो ये क्या है, ग्यूनिन, राइट। तो ये क्या है, ये प्रोटीन्स होती हैं जो कि अलग अलग चीज़ों के लिए, अलग अलग फंक्शंस के लिए कोड करती हैं। तो जब हमारे डीएनए में ग्लूटामिक एसिड, जिसको कि ग्लू कहा जाता है, वो रिप्लेस हो जाता है वैलीन के थ्रू, राइट। वहाँ पे अगर ग्लू करके कोई कोडोन कोडोन है उसको रिप्लेस कर दिया गया, उसकी जगह पे कौन आ गया, उसकी जगह पे आ गया वैलीन, राइट। आप याद रखेंगे सिक्स्थ पोजीशन पे होता है ये, ग्लोबुलिन चेन के सिक्स्थ पोजीशन पे जहाँ पे ग्लू को जुड़ना था, ग्लूटामिक एसिड को जुड़ना था, वहाँ पे क्या आ गया, वैलीन आ गया। तो उसकी वजह से ये जो हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल है हमारा, इसकी शेप चेंज हो जाती है, राइट। अब अगर कोडोन की बात करें तो कोडोन क्या था वहाँ पे, वहाँ पे जो अगर ग्लूटामिक एसिड जुड़ता तो कोडोन आता है G A G, right, guanine adenosine guanine. अब यहाँ पे ये आना चाहिए था, लेकिन वैलीन के जुड़ने की वजह से वो क्या बन जाता है, जी यू जी।
इस कोडोन की प्रेजेंस से, इस कोडोन की प्रेजेंस से हमारे जो सेल की जो शेप है, हमारे आरबीसी की शेप है, वो चेंज हो जाती है और वो कैसा हो जाता है, सिकल शेप्ड हो जाता है, राइट। उसके बाद फिनाइल कीटोन्यूरिया है। तो ये क्या है, ये एक इनबॉर्न एरर है मेटाबॉलिज्म का, हमारे मेटाबॉलिज्म का, जो कि इनहेरिट होता है कैसे, ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट से, राइट। आप याद रखेंगे ये भी ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट है और ये जो ऊपर आप देख रहे हैं ये भी ऑटोसोमल लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है कि ग्लूटामिक एसिड का सब्स्टिट्यूशन हो रहा है वैलिन के साथ। कौन से नंबर पे, सिक्स्थ कोडोन, सिक्स पोजीशन पे जो हमारी बीटा ग्लोबुलिन चेन होती है हीमोग्लोबिन की, उसके सिक्स्थ पोजीशन पे ग्लूटामिक एसिड की जगह वैलिन आ जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो इंडिविजुअल है उसके अंदर एक ऐसा इंजाइम नहीं होता है जो कि अमीनो एसिड फिनाइल एनालिन को ट्रायोसिन में कन्वर्ट कर सके। अब इसका रिजल्ट ये होता है कि जो फिनाइल एनालिन है ये हमारी बॉडी के अंदर एक्यूमुलेट होती रहती है और बाद में जा कर के ये फिनाइल पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हो जाती है और ये हमारे दिमाग में एक्यूमुलेट होती रहती है, वहाँ पे इकट्ठी होती रहती है और इस चीज़ से मेंटल रिटार्डेशन भी हो जाती है। इंसान कहते हैं कि दिमागी तौर से थोड़ा सा अनस्टेबल हो जाता है और ये क्या है, हमारी यूरिन के थ्रू भी एक्सक्रीट होता है, क्योंकि बिकॉज ऑफ इट, क्योंकि ये जो किडनी है वो अपनी पूर एब्जॉर्प्शन शो करती है, तो ये हमारी यूरिन से बाहर निकल जाता है, राइट। अब नेक्स्ट देखते हैं, तो उसके बाद है क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स। अभी हमने बात की है सारे, ये कैसे थे, मेंडेलियन डिसऑर्डर्स थे, राइट। और अब हम बात कर रहे हैं क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स की, राइट। तो ये ऐसे डिसऑर्डर्स होते हैं जो कि किसी क्रोमोसोम के एक्सेस में आने से या फिर उनके एब्सेंस में होने से होती हैं। मतलब कि या तो क्रोमोसोम ज़्यादा हो जाएंगे बॉडी के अंदर या फिर कम हो जाएंगे, या फिर सेट ऑफ क्रोमोसोम्स बढ़ जाएंगे, पूरा का पूरा सेट जो है वो डबल हो रहा है। तो इस तरह के क्रोमोसोम से जुड़ी हुई जितने भी डिसऑर्डर्स हैं वो सारे क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स होंगे। तो अभी सबसे पहले हम ये देखते हैं कि एन्यूप्लॉइडी क्या है। तो एन्यूप्लॉइडी जो टर्म है उसका मतलब क्या है कि या तो किसी एक पूरी साइकिल जब सेल डिवीजन होती है उस दौरान अगर क्रोमोसोम्स में गेन हो रहा है, मतलब कि अगर मैं बात करूँ फीमेल की तो एक्स एक्स क्रोमोसोम होंगे, तो अगर इस दौरान एक एरर हो गया कि एक और एक्स आकर के जुड़ गया तो वो क्या होगा, एन्यूप्लॉइडी, या फिर एक एक्स जो है वो कम हो गया, राइट। होना क्या था कि ये पेयर में ऐसे एक्स एक्स होना था, लेकिन ये एक्स नहीं आया, एक ही आया, तो वो क्या है कि एक लॉस हो गया, तो वो भी क्या है, एन्यूप्लॉइडी है। मतलब या तो लॉस ऑफ क्रोमोसोम या फिर एडिशन ऑफ क्रोमोसोम, इसको ही एन्यूप्लॉइडी कहा गया है। और इसका जो रिजल्ट है वो क्या है, डाउन सिंड्रोम। जैसे कि उसमें क्या होता है, एक extra copy of chromosome number twenty one की बन जाती है। इंसान में क्रोमोसोम नंबर जो ट्वेंटी वन है उसकी एक एक्स्ट्रा कॉपी आ गई तो क्या हो जाएगा, डाउन सिंड्रोम हो जाएगा। तो डाउन सिंड्रोम कैसा होता है, तो ये आप पिक्चर में देख सकते हैं। इस तरह के आपने देखे होंगे, मूवीज़ में देखे होंगे, अपने आसपास के ही लोग देखे होंगे जो इस तरह की बीमारी से ग्रसित होते हैं। तो इनको क्या कहते हैं, डाउन सिंड्रोम कहते हैं, राइट। और ये कैसे होता है, जो क्रोमोसोम नंबर ट्वेंटी वन है उसकी एक एक्स्ट्रा कॉपी इंसान के अंदर बन जाती है, राइट। तो उसको डाउन सिंड्रोम कहते हैं। उसके बाद टर्नर सिंड्रोम है, तो यहाँ पे जो एक्स क्रोमोसोम है वो ह्यूमन फीमेल्स के अंदर नहीं होता है, वो कम हो जाता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि दो एक्स क्रोमोसोम्स होने चाहिए थे फीमेल्स के अंदर, लेकिन एक जो है वो नहीं होता है, एक ही होता है। तो उस वजह से क्या है, वो टर्नर सिंड्रोम में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद बात करते हैं पॉलीप्लॉइडी की। तो यहाँ पे क्या होता है, तो जो हमारे क्रोमोसोम्स हैं, राइट, अब देखिए जब सेल डिवाइड होते हैं तो काफ़ी ज़्यादा स्टेजेस वहाँ पे होती है, जैसे कि हमने एनाफेज पढ़ा था, उसी तरह से टीलोफेज होती है। तो जब ये साइटो, साइटोकाइनिन होती है टीलोफेज के बाद, उसमें फेलियर आ जाता है, मतलब साइटोकाइनिन अच्छे से नहीं हो पाती है। और इसका रिजल्ट क्या होता है कि जो पूरा का पूरा सेट है ऑर्गेनिज्म के अंदर वो इंक्रीज हो जाता है, मतलब पूरा का पूरा एक सेट, राइट, नॉट क्रोमोसोम, पूरा का पूरा एक सेट, राइट। अब जो ये सेट डबल हो गया या मैं कहूँ एक इंक्रीज हो गया, तो इस, इस फिनोमेना को क्या कहा जाएगा, तो पॉलीप्लॉइडी कहा जाता है। और ये मोस्टली प्लांट्स में देखा जाता है, राइट। उसके बाद अगर एक कॉपी ऑफ क्रोमोसोम जो है इंडिविजुअल के अंदर वो आई ही नहीं, लैक हो गई यहाँ पे, या फिर आ, मैं कहूँ ड्यूरिंग द सेल डिवाइडेशन एक क्रोमोसोम की कॉपी आई ही नहीं, तो उसको हम कहेंगे ट्राइसोमी या फिर मोनोसोमी, राइट। एक ज़्यादा आ रही है, राइट, एक सेट एक्स्ट्रा आ रहा है तो पॉलीप्लॉइडी, और एक सेट कम आ रहा है तो ट्राइसोमी या फिर मोनोसोमी। अगर क्रोमोसोम का नंबर एक बढ़ रहा है या कम हो रहा है तो एनिप्लॉइडी, राइट। उसके बाद क्लिनफेल्टर सिंड्रोम है, तो इसमें क्या है कि एक एडिशनल कॉपी एक्स क्रोमोसोम की प्रेजेंट होती है। कैरियोटाइप ऑफ द क्रोमोसोम 47 होते हैं, मतलब यहाँ पे क्रोमोसोम इस तरह से आप देख सकते हैं, एक्स एक्स वाई हो सकता है या एक्स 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 हो सकता है। तो यहाँ पे किस चीज़ की बात हो रही है, क्लिनफेल्टर सिंड्रोम की बात हो रही है। तो यहाँ पे ये मेल्स के अंदर देखा जाता है, राइट। तो 47 क्रोमोसोम्स हो जाएंगे, मतलब कि एक्स एक्स वाई, उसके अंदर फेमिनाइन करैक्टर्स भी होंगे और मेल करैक्टर्स भी होंगे, मतलब कि जो पूरी बॉडी की ऑल ओवर डेवलपमेंट है वो कैसी होगी, मैस्कुलाइन होगी, राइट।
मैस्कुलिन होगी मतलब कि मेल्स की तरह होगी, लेकिन फीमेल डेवलपमेंट भी वहाँ देखी जाएगी, जैसे जैसे कि डेवलपमेंट ऑफ ब्रेस्ट, राइट। और ये जो डेवलपमेंट ऑफ ब्रेस्ट है इसको क्या कहते हैं? गायनिकोमेस्टिया, राइट, गायनिकोमेस्टिया। और ऐसे जो इंडिविजुअल्स होते हैं, क्योंकि अब देखिए ये यहाँ पे फीमेल के करैक्टर्स भी हैं और मेल के करैक्टर्स भी हैं, तो ये कैसे होते हैं, ये स्टराइल होते हैं, मतलब ये अपने नेक्स्ट जनरेशन, क्योंकि इनके अंदर स्पर्म प्रोडक्शन नहीं होगी, राइट। सिंपल से आप ये याद रख लीजिए, स्टराइल का मतलब अपनी नेक्स्ट जनरेशन को ये बर्थ नहीं दे सकते, राइट। उसके बाद टर्नर सिंड्रोम है। तो टर्नर सिंड्रोम एक ऐसा डिसऑर्डर है जिसमें कि एक एक्स क्रोमोसोम्स जो है वो कम होता है, मतलब कि जैसे फीमेल है तो फीमेल में क्या होना था, एक्स एक्स क्रोमोसोम होना था, तो ये क्रोमोसोम वहाँ पे नहीं होगा, राइट। अब यहाँ पे कितने क्रोमोसोम्स थे, 46 थे पूरे, लेकिन अब ये नहीं है तो कितने होंगे, 45 क्रोमोसोम्स होंगे। और ऐसी फीमेल्स जो होती हैं वो कैसी होती है, स्टेराइल होती है, मतलब उनके अंदर ओवरीज की प्रोडक्शन नहीं होती है, राइट। इस वजह से वो कैसी होंगी, स्टेराइल होंगी और अपनी नेक्स्ट जनरेशन को वो बर्थ नहीं दे पाएंगी, राइट। उनके अंदर जो सेकेंडरी सेक्सुअल करैक्टर्स हैं वो नहीं होंगे। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं। तो which of the following is a type of autosomal recessive genetic disorder. तो ऑटोसोमल रिसेसिव जेनेटिक डिसऑर्डर कौन सा था, हमने देखा था कि ये कौन है, सिकल सेल अनीमिया है, राइट। अ, उसके बाद which of the following disorder is also called as royal disease. तो हीमोफीलिया, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो क्वीन विक्टोरिया है वो खुद एक कैरियर है और इससे क्या खतरा था कि उनके बेटे को भी ये हो सकता है हीमोफीलिया, राइट। तो ये क्योंकि क्वीन विक्टोरिया इसकी कैरियर हैं और उनके पूरे फैमिली में जो फीमेल कैरियर्स हैं, तो इस, इसीलिए इसको रॉयल डिजीज़ भी कहा गया है, क्योंकि ये, अ, क्वीन विक्टोरिया को है, इसलिए उनकी फैमिली में ये देखा गया है पूरे पेडिग्री एनालिसिस में, तो इसलिए इनको, इसको रॉयल डिजीज़ भी कहा गया है हीमोफीलिया को, आप याद रखेंगे, राइट। तो फ्रेंड्स आज के लिए सिर्फ इतना ही। इसी के साथ हमारा ये पूरा जो सेक्स डिटर्मिनेशन का चैप्टर है और जो हमारी ये वेरिएशन म्यूटेशन सब कुछ हमने बहुत अच्छे से कवर अप कर लिया है। अब हम नेक्स्ट जो है नया टॉपिक लेकर के आएंगे और उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। I hope आपको चीज़ें अच्छी लग रही होंगी। कुछ आपको समझ नहीं आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। इसी तरह से हमें अपना प्यार देते रहें, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thanks for watching.